सरकार ने मुस्लिम धर्म प्रचारक Zakir Naik के खिलाफ शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। NIA ने शनिवार को Zakir Naik के इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन के खिलाफ दर्ज एक मामले में दस स्थानों पर छापे मारे। NIA ने आतंकवाद रोधी कानून यूएपीए के तहत दर्ज एक प्राथमिकी में नाइक, आईआरएफ और अन्य का नाम शामिल किया है। NIA ने सभी कागजातों को सीलबंद करते हुए अपने कब्जे में ले लिया। एजेंसी के अधिकारियों के साथ काफ़ी संख्या में Mumbai police भी मौजूद रही। सरकार ने कुछ दिन पहले ही नाइक की संस्था इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर पाँच साल का बैन लगा दिया था। जाकिर की संस्था पर गैर कानूनी गतिविधियों में शामिल होने का आरोप है। इसके पहले Zakir Naik के एनजीओ पर विदेश से चंदा लेने पर रोक लगाई गई थी। सरकार ने अपने गजट नोटिफिकेशन में कहा था कि Zakir Naik का एनजीओ गैर कानूनी गतिविधियों में तो लिप्त है ही, साथ ही धार्मिक भावना भड़काने का भी आरोप लगा था। बताया तो जा रहा है कि ये कानूनी प्रक्रिया का हिस्सा है। आगे के लिए सबूतों के लिए छापेमारी की गई है। खबर ये भी है कि पूछताछ के लिए Zakir Naik को बुलाया जा सकता है। हालाँकि नाइक अभी भारत से बाहर है। नाइक पर ओसामा बिन लादेन का गुणगान करने का आरोप और उसने कहा था कि सभी मुसलमानों को आतंकवादी होना चाहिए।